जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम संकष्टी चतुर्थी व्रत की कथा सुनेंगे, जो कि 30 दिसंबर 2023 दिन शनिवार के दिन रखा जाएगा। तो इस पे मैं एक वीडियो बन, बनाई हूँ, पूजा विधि, शुभ मुहूर्त, कब से तिथि शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है, तो मैं उस वीडियो में सब कुछ बताई हूँ। तो आप लोग एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आप लोग मेरे चैनल पर चेकआउट कीजिएगा, आप लोगों को मिल जाएगा। तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इसमें कथा सुनते हैं। तो चलिए कथा शुरू करती हूँ। दोस्तों, ये उस समय की बात है जब भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का विवाह निश्चित हो गया था और विवाह की तैयारी भी चल रही थी। विवाह का निमंत्रण सभी देवताओं को भेजा गया था, सिर्फ गणेश जी को नहीं दिया गया था। तब सभी देवताओं ने एकत्रित हुए और जब बारात प्रस्थान का समय हुआ तो गणेश जी नहीं दिखे। तब सभी देवता ने आपस में बात की कि गणपति नहीं देख रहे हैं, क्या उनको निमंत्रण नहीं मिला था या वो आए ही नहीं हैं। देवता इसी बात पर चर्चा करने लगे। कुछ समय में यह बात समारोह में उपस्थित सभी लोगों के पास फैल गई। सभी देवता आश्चर्यचकित थे। फिर सबने भगवान विष्णु से पूछा कि आप सभी को निमंत्रण दिए हैं, सब लोग उपस्थित हैं, गणेश जी का उपस्थित ना होने का कारण क्या है? तब भगवान विष्णु ने कहा कि हमने गणेश जी के पिता महादेव शिव को निमंत्रण तो भेजा ही था, अगर गणपति आना चाहते तो अपने पिता के साथ भी तो आ सकते थे, एक ही परिवार में दो निमंत्रण क्यों भेजना? तब भगवान विष्णु ने बोला, नहीं आए तो ठीक ही हुआ, उसका एक दिन का भोजन सवा मन मुन, सवा मन घी, सवा मन चावल और सवा मन लड्डू है, कहीं और जाकर इतना भोजन करना अच्छा नहीं लगता। ये सब सुनकर सभी देवता बोले कि यदि वो आ जाते तो यह कहकर द्वार पर बैठा देते कि वह मूषक की सवारी करते हैं, बहुत ही धीमी गति से चलते चलेंगे, इसीलिए बारात में बहुत पीछे रह जाएंगे। इस सुझाव पर भगवान विष्णु ने समेत सभी ने सहमति दी और फिर गणेश जी को बुलावा गया। कुछ ही देर में गणपति आ पहुँचे। फिर उन्होंने समझा बुझाकर द्वार पर बैठा दिया गया और सभी देवगण बारात में चले गए। इतने में नारद जी आए और उन्होंने देखा कि गणेश जी का तो द्वार पर बैठे बैठे हुए हैं और अन्य सभी देवताएं बारात में गए हैं। तब नारद जी ने गणेश जी से पूछा कि आप बारात नहीं गए? तब गणेश जी ने बोला कि मेरा बहुत अपमान हुआ है, मुझे यहाँ द्वारपाल बनाकर बैठा दिया गया है। तब नारद जी ने गणेश जी को सुझाव दिया कि आप जल्दी से अपने मूषक सेना को भेज दीजिए, वहाँ बारात से आगे पहुंचकर रास्ता खोद देगी, जिससे बारात में चलने वाली वाहन धरती में धंस जाएगी और बारात आगे नहीं बढ़ पाएगी। तब गणेश जी ने ऐसे ही किया। जब बारात कुछ दूर गए तब तक मूषक ने रास्ता खोद दिया था।
उधर बारात में चलने वाले वाहनों की पहिया धरती में धंसने लगी। तब पहिया को निकालने का बहुत प्रयास किया गया, सभी देवताओं ने प्रयास किया, लेकिन पहिया नहीं निकली और साथ में पहिया टूटने भी लगी थी। तब किसी को समझ नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए। तब वहाँ नारद जी आए और नारद जी ने सभी देवताओं से कहा कि आप लोगों ने गणेश जी का अपमान किया है, इसी के कारण ये सब हो रहा है। अब वही सब कुछ ठीक कर सकते हैं, इसके अतिरिक्त और कोई उपाय नहीं है। यदि मंगल ढंग से सभी कार्य को संपन्न करना चाहते हैं तो उन्हें मना करके यहाँ बुलाना चाहिए। तब शिव जी के सवारी नंदी जी को गणपति जी को बुलाने के लिए भेजा गया। जब नंदी जी गणेश जी को लेकर के आई तब उनका सम्मान पूर्वक पूजन किया गया। इसके बाद सभी वाहन का पहिए धरती से निकल निकल आए, परंतु एक और समस्या थी कि जो पहिया टूट गया था वह ठीक कैसे होंगे। वहीं पास में एक किसान खेत में मजदूरी कर रहा था। तब सभी देवताओं ने उसे बुलाकर पूछा, क्या तुम टूटे हुए पहिए को सुधार सकते हो? तब किसान ने कहा कि मैं पहिया सुधार दूंगा। तब किसान ने गणेश जी का नाम लेकर पहिया ठीक करने लगा। जब किसान ने पहिया ठीक कर लिया तो कहा कि आप लोगों ने सर्वप्रथम गणेश जी का पूजन नहीं किया होगा, इसी के कारण ये सब समस्या हो रहा है। इस जगत में सभी गणेश का नाम लेकर ही कार्य शुरू करते हैं, तो आप तो देवता हैं, आप उन्हें कैसे भूल सकते हैं। तब किसान ने देवताओं से कहा कि आप सभी लोग गणेश जी का नाम लेकर के और आगे बढ़ जाइए, कोई समस्या नहीं आएगी, क्योंकि गणेश जी विघ्न हरता है, वह सभी समस्याओं को हर लेते हैं। तब गणेश जी के जय बोलकर बारात वहां से आगे बढ़ी। भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी का विवाह संपन्न हुआ और सभी प्रसन्नतापूर्वक घर लौट आए। तो दोस्तों, तभी से संकटी चतुर्दशी का व्रत मनाने जाने लगा, क्योंकि गणेश भगवान विघ्न हरता है, हर किसी के विघ्न को हरते हैं, तो इसी विघ्न हरता पे संकष्टी चतुर्दशी का व्रत मनाया जाता है।
तो दोस्तों।
बहुत सी माताएं बहनें इस दिन व्रत भी रखती है और व्रत रखना भी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, ये कथा मेरा यहीं तक का था। कैसा लगा ये कथा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरे वीडियो का नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।